Hello guys, welcome back to the channel. आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आप 2024 में programming यानी कि coding को स्टार्ट करना चाहते हैं तो आपको कौन सी लैंग्वेज करनी चाहिए जिसकी आने वाले टाइम में बहुत ही ज़्यादा स्किल है। दोस्तों, programming लैंग्वेज को सीखने से पहले programming लैंग्वेज को समझने की कोशिश करते हैं। Let's suppose कि आपने किसी एक programming लैंग्वेज को सीख लिया, उसके बाद आप ये कर सकते हैं कि आप ऐप डेवलपमेंट भी कर रहे हैं, डीएसए भी कर रहे हैं, एमएलएम भी कर रहे हैं, इसके अलावा आप गेमिंग भी कर रहे हैं, इसके अलावा आप ऐप डेवलपमेंट भी कर रहे हैं, मशीन लर्निंग भी कर रहे हैं, और इसके साथ आपकी इंटर्नशिप भी होगी, प्लेसमेंट भी होगी, प्रोजेक्ट भी बन गए, वेबसाइट भी बनाने लग गए आप। बट ऐसा नहीं होता, कोई भी एक लैंग्वेज सीखने के बाद आप इन तमाम प्लेटफॉर्म्स के ऊपर काम नहीं कर सकते। बेसिकली दोस्तों, ये अलग-अलग डोमेन्स होती हैं, इन डोमेन्स को पहले सीखना पड़ता है, फिर उसके ऊपर काम करना पड़ता है, फिर उसके ऊपर एक्सपर्टीज यानी कि मास्टरी हम हासिल करते हैं, हम अचीव करते हैं। दूसरी चीज़ जो Beginner's को लाजमी पता होना चाहिए कि अगर आप सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग करना चाहते हैं और अपनी फील्ड में आगे जाना चाहते हैं, सो इसका मतलब ये नहीं होता कि आप सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में सिर्फ एक ही लैंग्वेज के ऊपर काम करें और उस लैंग्वेज को ही आप सीखें, क्योंकि हमें बहुत ही ज़्यादा एफर्ट करनी पड़ती है सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के अंदर। जो भी हम लैंग्वेजेस के ऊपर काम करते हैं, बहुत सारी लैंग्वेज का होना होना चाहिए, बहुत सारी लैंग्वेजेस के ऊपर आपकी एक्सपर्टीज होनी चाहिए, फिर ही आप कहीं पे प्लेसमेंट्स, इंटर्नशिप और प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम करने के काबिल होंगे। बेसिकली फ्रेंड्स, मैं अपने एक्सपीरियंस के मुताबिक बताऊं कि सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग जो होती है उसमें बहुत सारी स्किल्स होती हैं, आगे जाके बहुत सारी लैंग्वेजेस के ऊपर हम काम करते हैं। बट स्टार्टिंग के ऊपर अगर आपकी किसी एक लैंग्वेज के ऊपर प्रॉपर स्किल्स हैं, प्रॉपर एक्सपर्टीज हैं और एक लैंग्वेज को आपने अच्छे से पकड़ लिया है और उसके ऊपर आप अच्छे से काम कर रहे हैं और उसकी आपको अच्छे से हाव नाव है, तो आप किसी और लैंग्वेज के ऊपर अगर शिफ्ट होते हैं, php हो जाती है, बूटस्ट्रैप हो जाता है, लार्वल्स हो जाते हैं, इसके अलावा और भी बहुत सारी लैंग्वेजेस हैं, आप किसी भी लैंग्वेज के ऊपर शिफ्ट होते हैं तो आपका शिफ्ट होना बहुत ईजी हो जाता है। आपको अच्छे से समझ आती है कि ये चीज़ जो है बस थोड़ा बहुत ही फर्क है, हम इस चीज़ को गेन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सिंपल is that कि जिस लैंग्वेज के ऊपर आप बिगनर वर्क कर रहे हैं उस लैंग्वेज के ऊपर आपने सॉलिड पकड़ बना लेनी है कि आप फ्यूचर में उसके एक्सपर्ट बन जाएं। आपको भी अपने ऊपर एक प्राउड होना चाहिए कि हाँ, मुझे ये चीज़ आती है। सो यहाँ पे हम गोल ओरिएंटेड तरीके से अपनी programming लैंग्वेज को डिसाइड करेंगे। और दोस्तों, जो सबसे पहला आप गोल सेट करने वाले हैं, इस गोल में आपने ये सेट आउट कर लेना है कि आपने कौन सी फील्ड में जाना है, कौन सी programming में जाना है और किस programming में आप अपना बेस्ट से बेस्ट दे सकते हैं। वो चाहे ऐप्स बिल्डिंग हो जाता है, वेबसाइट बिल्डिंग हो जाता है, या आप डेटा साइंस की तरफ जाते हैं, या मशीन लर्निंग की तरफ जाते हैं, या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की तरफ जाते हैं, या इसके अलावा प्लेसमेंट प्रिपरेशंस की तरफ जाते हैं, तो ये सारा कुछ आपको पहले डिसाइड करना पड़ेगा, फिर ही आप किसी एक चीज के ऊपर मुकम्मल पकड़ बना सकते हैं। सो, सबसे पहला गोल जो मेजॉरिटी ऑफ स्टूडेंट्स का होता है, जो कि बिगनिंग लेवल के ऊपर वर्क करना चाह रहे होते हैं, बेसिकली जो बहुत हाई लेवल के ऊपर सोचते हैं, वो कहते हैं कि हमने आगे जाके इंटर्नशिप या प्लेसमेंट की जॉब लेनी है, हम फेसबुक में काम करना चाहते हैं, हम माइक्रोसॉफ्ट में काम करना चाहते हैं, हम अमेज़न के ऊपर काम करना चाहते हैं, हम अलीबाबा के ऊपर काम करना चाहते हैं, तो वहाँ पे हमें अच्छी जॉब जो है, अच्छी अपॉर्चुनिटी, अच्छी इंटर्नशिप जो है वो इजीली मिल जाए। बेसिकली फ्रेंड्स, बहुत सारी ऐसी इंडस्ट्रीज हैं, बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं जहां पे एक जनरल क्वेश्चंस जो हैं वो किए जाते हैं जब इंटरव्यूज होते हैं टेस्टिंग के बारे में। डीएसए यानी कि फुल फॉर्म इसका होता है डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिथम। अब बेसिकली फ्रेंड्स, हम डीएसए की डेप्थ में नहीं जाएंगे। बेसिकली जो हमारे क्वेश्चंस होते हैं हम उसके ऊपर गौर करते हैं कि क्वेश्चंस जो हैं हमारे क्या हैं। बट फ्रेंड्स, अगर आप डीएसए के बारे में जानना चाहते हैं तो इसके ऊपर मैं आपको एक वीडियो बना के दे दूंगा, coding वर्सेस डीएसए, ठीक है। तो कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं, तो मैं इसके ऊपर एक वीडियो बना के आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगा। बेसिकली फ्रेंड्स, डीएसए में हमारे पास तीन ऑप्शंस होते हैं कि आप तीन लैंग्वेजेस के ऊपर आप काम कर सकते हैं। पहला आता है हमारे पास java का, दूसरा आता है हमारे पास python का, तीसरा आता है हमारे पास c++ का। बट यहाँ पे फ्रेंड्स मैं आपको python जो है वो रिकमेंड नहीं करूंगा as compare to Java and C++। So friends, अगर आप सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के फील्ड में बेस्ट अपनी जो है परफॉर्मेंस रखना चाहते हैं तो आपको स्टार्टिंग के ऊपर सीखना चाहिए java और c++, क्योंकि मैं भी आपको यही रिकमेंड करूंगा, ये बहुत ही ज़बरदस्त है। इसके लिए आपको डीएसए जो है वो कंप्लीटली आना चाहिए और उसमें आपने फर्स्ट प्योरिटी के ऊपर java एंड c++ को आपने रखना है। आप दोनों में से किसी एक लैंग्वेज को चूज कर सकते हैं। दोस्तों देखा जाए तो पाकिस्तान और इंडिया और बाकी जो कंट्रीज हैं वहां पे बहुत सारे ऐसी कॉलेजेस हैं जहां पे स्टार्टिंग के ऊपर जो Beginner's होते हैं उनको coding में java या c++ जो है वो सिखाई जाती है। और दोस्तों बहुत सारे और भी कॉलेजेस हैं जहां पे स्टार्टिंग के ऊपर जो स्टूडेंट्स होते हैं उनको c++ जो है वो सिखाया जाता है। और अगर मैं अपनी बात करूं तो मैंने भी स्टार्टिंग के ऊपर c++ जो था उसको ही मैंने सीखा था, उसके बाद ही हम java या किसी और लैंग्वेज के ऊपर हम गए थे। अगर आप चाहते हैं c++ के ऊपर भी एक कोर्स तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, इसके ऊपर भी आपको एक अच्छी खासी प्लेलिस्ट जो है वो मिल जाएगी। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आप चाहते हैं coding के रिलेटेड और भी मजीद वीडियोस और भी बहुत सारी नॉलेज तो कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं। इस वीडियो को लाइक करें और चैनल के ऊपर नहीं हो तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, क्योंकि लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज के रिलेटेड वीडियोस जब भी अपलोड हो आप तक उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। Thank you for watching, take care, अल्लाह हाफिज़।